सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग सर्वनाम के बारे में पढ़ेंगे। संज्ञाओं अथवा नामों के बदले जिन शब्दों का प्रयोग होता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे आप यहाँ देखेंगे कि दिलीप शब्द को बार बार यूज किया गया है, उसी दिलीप के बारे में उसने, मैं, वह का जब प्रयोग होता है तब हम उसे सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि दिलीप, कल दिलीप आया और दिलीप ने कहा कि दिलीप दो चार दिनों में कलकत्ता जाएगा। यहाँ इसी दिलीप शब्द को जब बार बार प्रयुक्त किया जाता है तो उससे वाक्य की सुंदरता नष्ट हो जाती है। ठीक है, अब इसी वाक्य को इस तरह लिखा जाए, कल दिलीप आया और उसने कहा कि मैं दो चार दिनों में कलकत्ता जाऊंगा। आप देखें यहाँ पहली बार दिलीप का प्रयोग हुआ है, संज्ञा, फिर उसी दिलीप के बदले यहाँ उसने, फिर उसी दिलीप के बदले मैं। तो जब किसी नाम के बदले या संज्ञा के बदले जिस शब्दों का हम जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उन्हें सर्वनाम कहते हैं। हिंदी में ये सभी सर्वनाम हैं, मैं, तुम, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या आदि। सर्वनाम के कुल छह भेद बताए गए हैं, छह प्रकार हैं। पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, निजवाचक और प्रश्नवाचक। इनमें से जो सबसे पहला भेद है पुरुषवाचक, इसको तीन कैटेगरी में, तीन प्रकार में बांटा गया है। आपने संस्कृत में भी पढ़ा होगा कि पुरुषवाचक सर्वनाम यानी पुरुष के तीन भेद हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, है ना। तो बोलने वाले को कहने या बोलने वाले को उत्तम पुरुष कहते हैं, जैसे मैं, हम, हम लोग। उन्हीं का कारक के रूप में एक वचन और बहुवचन में अलग-अलग यहाँ रूप दिखाए गए हैं। मैं एक वचन है तो कर्ता के रूप में जब इसका यूज होता है तो मैंने, जब यही मैं बहुवचन के रूप में यूज होता है तो हम लोग, हम लोगों ने। चूँकि कर्म का, कर्म की विभक्ति को होती है तो मुझे, मुझको, करण की विभक्ति से होती है तो मुझसे, हम लोगों से। तो एक वचन और बहुवचन दोनों रूप में इसका प्रयोग दिखाया गया। तो जब आप कारक करेंगे तो इसकी आवश्यकता हमें पड़ेगी। अभी आपको सिर्फ इतना जानना है कि पुरुषवाचक सर्वनाम पुरुष से संबंधित है और पुरुष के तीन प्रकार हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। तो उत्तम पुरुष कहा जाता है कहने या बोलने वाले को, जैसे मैं, हम, हम लोग। आइए अब अगले पेज पर चलते हैं। <clears throat> मध्यम पुरुष, सुनने वाले को मध्यम पुरुष कहते हैं, जैसे तुम, तू। उसी का कारक के अनुसार एक वचन और बहुवचन में रूप दिया गया है। इसके रूप को बस एक बार आप पढ़ लेंगे, कारक के अनुसार समझ जाएंगे। जब हम लोग कारक चैप्टर पढ़ेंगे तो उस समय इसकी और व्याख्या की जाएगी। अन्य पुरुष यानी थर्ड पर्सन, जिसके विषय में कहा जाए यानी जिसके बारे में कहा जाए उसे अन्य पुरुष कहते हैं, जैसे यह, ये, वे, आप, वह। इसके दो प्रकार हैं, निश्चयवाचक और अनिश्चयवाचक। अन्य पुरुष के निश्चय में यह, वह, आप और अनिश्चय में कोई, किसी, कुछ। इसके भी अलग अलग कारक के अनुसार रूप हैं, जैसा कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण की विभक्ति होगी, वही विभक्ति इसके साथ लग जाती है। तो हमने पहला प्रकार पढ़ लिया कि सर्वनाम के भेद में से पहला भेद था पुरुषवाचक सर्वनाम, और पुरुषवाचक के तीन प्रकार बांटे गए, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। अब हम लोग दूसरा प्रकार पढ़ेंगे जिसका नाम है निश्चयवाचक सर्वनाम। जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है, निश्चय यानी जो कुछ निश्चित हो। इससे किसी व्यक्ति या भाव के निश्चय का बोध होता है। निश्चय माने डिफिनिट। जैसे यह राम है, तो निश्चित है कि यह राम है। वह जा रहा है, कौन जा रहा है? वह। तो यहाँ निश्चित है कि वह जा रहा है। यहाँ मोटे अक्षरों में छपे शब्द निश्चयवाचक सर्वनाम हैं। आइए अब पढ़ते हैं अनिश्चयवाचक। जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि इससे वस्तु, व्यक्ति या भाव के अनिश्चय का बोध होता है। अनिश्चय मतलब जहाँ निश्चित नहीं है, जैसे कोई होगा, निश्चित नहीं है कौन होगा। कुछ दो मतलब क्या दो ये पता नहीं है, कुछ दो मतलब कुछ दो, अनिश्चित। अगला प्रकार है संबंधवाचक सर्वनाम। इससे किसी संज्ञा से संबंध जोड़ा जाता है, यानी रिलेशन दिखाया जाता है। जैसे वह कौन है जो दरवाजे पर खड़ा है, तो जो शब्द जोड़ रहा है संबंध कौन से, वह कौन आदमी है जो दरवाजे पर खड़ा है। तो यह जो जो शब्द है यह यहाँ के सर्वनाम से या जो कहिए यहाँ जो आदमी है उससे संबंध जोड़ रहा है। जो कहो सो हो ना, आपने इस तरह से क्लास में भी पढ़ा होगा, जैसी करनी वैसी भरनी ना, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो जिसकी और उसकी में आपस में संबंध है उस, तो इसे हम कहते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। और निजवाचक का अर्थ होता है अपना, खुद का। इससे स्वयं या निज का बोध होता है। जैसे मैं आप ही चला जाऊंगा, यानी मैं स्वयं चला जाऊंगा। वह खुद खाना बना लेगी, खुद मतलब स्वयं।
वह अपने आप मिट जाएगा, अपने आप माने खुद से। यहाँ से ऐसे शब्दों से निजवाचक सर्वनाम का बोध होता है। प्रश्नवाचक सर्वनाम, इससे प्रश्न का बोध होता है, जैसे कौन जा रहा है, क्या हुआ, तो ऐसे शब्दों को जिससे प्रश्न का बोध हो उसे कहा जाता है प्रश्नवाचक सर्वनाम। तो आज आपने सर्वनाम के बारे में पढ़ा और मैं इससे संबंधित एक दो प्रश्न भेज रहा हूँ आपको, आप इसे खुद से डील करके अगर कोई समस्या आती हो तो आप प्रश्न पूछ सकते हैं। धन्यवाद।